अगर आप लोगों ने मेरा इससे पहले वाला वीडियो देखा होगा तो आप समझ गए होंगे कि इस वीडियो से लेकर अगले साथ वीडियोज हमाँ अगर आप चाहते हैं कि इस चानल पर सारे वीडियोज आगे से हिंडि में ही हो तो आप बटन देख रहे हैं उस पर क्लिक कीजे और एक पोल है उसमें पार्टिसिप्टाइड कीजे और मुझे बताइये कि आप विडियोज हिंडियोल की हिंडि और अगर यहां क्लिक कर रहे हैं तो यहां भी क्लिक कर दीजे, इसी धाट रेट बटन, प्लीज क्लिक आट एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजे, और अगर आपने अल्रडी कर लिया है, तो वो बेल बटन देख रहे हैं, उसको भी दबा दीजे, ताकि जब भी मेरा वीडियो आप लोगो पता चल जाए, तो आज हम क्या करने वाले हैं, अगर आप लोग Avengers के फैन हैं, या फिर आप लोग DIY के फैन हैं, तो यह प्रोजेक्ट आपको बहुत पसंद आएगा, क्योंकि मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कैसे आप एक चीप और सिंपल तरीके से घर में टी-शिट प्रिंट कर सकते हैं, और ये टी-शिट का थीम, Avengers से रिलेटेड है, तो आज हम करने वाले हैं, सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग, नॉर्मली सिल्क स्क्रीन प्रिंटिंग में आपको एक फ्रेम चाहिए होता है, जिस पे एक स्क्रीन लगे होती है, या फिर एक मे स्क्रीन प्रिंटिंग कर सकते हैं, नॉर्मली दाट फ्रेम कें कोस्ट यू सम्वेर बिट्वेर बिट्वेर बिट्वीन तो थाउजन रुपीज या उससे भी ज्यादा, डिपेंडिंग आप कितना बड़ा फ्रेम ले रहे हैं, और उसका चीप सेलूशन है, यह कर सकते हैं, और इसको लॉक कर सकते हैं, ताकि बिल्कुल भी मूव नहीं होगा, और आपका स्क्रीन हो जाएगा रेडी, तो यह है हमारा एम्प्रॉइडरी रिंग, जो कि आपको 45-50 रुपीज का मिल जाता है, तो इस रियली चीप, और ग्रेट ऑल्टरनेटिव फॉर आर स्क्रीन प्रिंटिंग, तो फाबरिक के लिए हम यह यूज करेंगे, यह है तूल, यह एक बहुत ही लाइट वेट मटीरल है, एक तरह का मेश है, यह नेटिंग है, अलग-अलग आपको फाबरिक में मिल जाएगा, सिल्क, अफको स्क्रीन प्रिंटिंग, नाइलोन, पॉलि यह शिफॉन है, जो मैं यूज कर रहा हूँ, जब आप तूल ले रहे हैं, जब आप फाबरिक ले रहे हैं, तो बस आपको ध्यान रखना है, कि यह जो इसका नेटिंग है, यह एकदम फाइन होना चाहिए, तो ऐसा आपको फाबरिक लेना है, अगें इस अलसो चीप, आप आपको किसी भी फाबरिक स्टोर पे असानी से मिल जाएगा, और आपको एक छोटा ही पीस लेना है, जो कि आपके एमरोडरी रिंग में फिट हो जाए, तो चलिए इसको लगा देते है, तो यहाँ पे हमारा स्क्रीन रेडी हो गया, आप देख रहे हैं कि काफी टाइट है, क्योंकि मैंने अच्छे से यहाँ से इसको पुल करके पूरी तरह से टाइट किया है, इसका टाइट होना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपका प्रिंट अच्छे से नहीं आएगा, और यह जो एक्स्ट्रा बिट है, इसको आपका कट करके निकाल सकते हैं, एक तो उससे एक यमिज डालना जिसका आप पृंच ले सकते हैं, और यह नहीं तो नहीं नहीं मूज़िया रही है, ट्रेलर भॉग प्रॉप गया है, एंड गेम, इसके लिए मैं बहुत एक्साइट हूं, इसलिए मैं यह एक टीशिर्ट करने वाला हूं, ताकि मैं मूज़िय स्क्रीनि सबसे पहले I will place this ring on my artwork तो यहां पर जो मैंने थानोस का यह artwork बनाया है इस पर मैं place करके position ले रहा हूँ और इसके बार मैं एक pencil से उसकी outline लूँगा simply like this अब इसको हम cut कर देंगे और अपने ring के साथ चिपका देंगे तो मैंने इसको cut कर लिया है और अब इसको screen के उपर इस तरह से flip करके चिपका देंगे तो चिपकाने के लिए मैं tape ले रहा हूँ sticky tape तो हमने इसको चिपका दिया है and now you can see कि हमारा यह fabric see through है तो आपको आपका sketch easily नजर आ रहा है और अब मैं इसे permanent marker से trace करूँगा इसके पूरी outline को trace करूँगा ताकि यहाँ पर हम अपनी screen को ready कर सकें print लेने के लिए आप चाहे तो आप freehand भी draw कर सकते हैं just take a marker and start drawing on the screen और आप उसी drawing के multiple prints ले सकते हैं तो यहाँ पर मैं permanent marker से अपनी outline शुरू करता हूँ okay so I am done with the outlining and the color तो पहले तो हमारा reference उसको निकाल देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि image जो है वो transfer हो यह fabric पे तो अब हमें क्या करना है अब हमें कुछ areas को block करना है जहां से कि ink इस fabric के through ना जाए और कुछ areas को open रखना है जहां से हम चाहते हैं कि ink जो है वो इस fabric के through जाए तो यह जितना भी black portion है जो मैं चाहता हूं print होगा इस area को मैं cover नहीं करूँगा यह exposed रहेगा और जितना भी यह white area है यह yellow area है क्योंकि यह fabric yellow है यह सारा negative space को मुझे block करना है तो वह block करने के लिए मैं use कर रहा हूं mod pod यह आपको online मिल जाएगा या फिर आपको अगर कोई अच्छा stationary store है तो वहां से मिल जाएगा यह तरह से glue की तरह होता है बट यह थोड़ा glue से जादा thick होता है और इससे आप असानी से fabric को block कर सकते हैं तो मैं एक fine brush से इस area में mod pod लगाऊँगा ताकि यह पूरा area block हो जाए तो इसको उल्टा कर देंगे ऐसे और अब इस area को mod pod से fill करेंगे ओके we are kind of done तो आप देख सकते हैं यहाँ पर mod pod वाला step भी हो गया है जो भी areas मुझे block करने थे वहाँ पर मैंने एक अच्छा coat mod pod का लगा दिया है काफी तो dry हो गया है बट इसको थोड़ा रखना पड़ेगा ताकि यह completely सूख जाए उसके बाद ही हम इसे use कर सकते हैं जब यह सूख रहा है उससे पहले आपको उसे check करना है एक light source के against कहीं पे भी कोई छोटी opening रहे गई है तो उसको आपको mod pod लगा के fill करना है ताकि कोई भी gap न रहे तो इसको check करते है light के against all right let's check तो अगर मैं इसके पीछे अपना हाथ डालता हूं तो आप देख सकते हैं कि यह जो area है जहां पर हमने मौच पॉच नहीं लगा है you can clearly see my hand through it आपको मेरा हाथ नजर आ रहा है और बाकी जहां पर हमने मौच पॉच के layer लगाई है वो पूरी तरह से block हो गया है मेरा हाथ इसके through नजर नहीं आ रहा है और कहीं पर भी हमें कोई भी छोटा hole या opening नजर नहीं आ रही है looks like I've done a good job यानि कि हमारी stencil पूरी तरह से ready है बस इसके सुखने का इंतजार है and then we can try some prints okay so let's do that all right so यहां पर हमारा मौच पॉच का layer अच्छी तरह से dry हो गया है as you can see I'm touching it पूरी तरह से सूख गया है so this is ready तो यहां पर हमारी यह screen ready हो गई है अब आप इसमें color डाल सकते हैं और उससे एक print ले सकते हैं तो वही मैं अभी करने वाला हूँ and the cool thing is कि आप इस screen को multiple times use कर सकते हैं यानि कि इससे multiple prints ले सकते हैं पहले मैं एक test print लूँगा final print मैं एक T-shirt पर लेने वाला हूँ ताकि मेरे पास एक cool Thanos की T-shirt हो okay alignment is fine normally लोग ink use करते हैं printing के लिए but क्योंकि यह हमारा homemade DIY technique है इसलिए हम use करेंगे acrylic colors तो आप acrylic colors ले सकते हैं और आपको बस acrylic color को pour करना है और अब हमें इस color को basically pull करना है screen के through ताकि एक even coat इस fabric के यानि इस net या फिर mesh के through pass होके paper या फिर fabric पर आ जाए हैं तो वह काट देते हैं plastic का तो you can use that या फिर आप mountboard का या फिर old file का piece cut कर सकते हैं normally लोग squeezy use करते हैं जो कि एक छोटा foam का strip रहता है अगर आपके पास वह है तो आप वह भी उसकर सकते हैं now all we need to do is pull the color down evenly so let's try the edges के लिए मैं सरफ edges के around ऐसे ही circular fashion में color pull कर रहूं and that's it we're done let's remove this and check हमारा प्रिंट कैसा लग रहा है ready देखते हैं okay there you go look at that wow look at that looks so awesome अब देख सकते हैं की बहुत ही अच्छा प्रिंट आ है and I'm actually loving the texture अगर आप बहुत क्लोज देखेंगे so here you can see we have this beautiful texture बहुत ही अच्छा कपडे का texture इसके अपर आया है इसके वारा प्रिंट और भी interesting लग रहा है look at that I'm loving it यह देखें वाव looks amazing I can't wait to see this on our t-shirt nice okay so मारा प्रिंट ठीक निकला है कहीं पे भी extra maybe one or two places bought tiny dots आयें तो यह चोटी गलतियां रह गई बट क्यूंकि हमारा design जो है उसमें हमने ऐसा pattern दिया है dots का तो उससे कुछ problem नहीं आ रही है looking pretty cool okay तो यहां पर हमारा यह प्रिंट काफी अच्छा है तो I'm confident कि अब हम इसी screen से टी-shirt पर प्रिंट ले सकते हैं so let's bring the T-shirt in okay तो यह आ गई हमारी T-shirt as you can see यह एक plain white cotton T-shirt है यह कि मैं black print लेने वाला हूं उसके उपर पर आप कोई भी color की T-shirt ले सकते हैं और कोई भी color का print भी ले सकते हैं इसके अंदर मैंने एक छोटा यहां पर box board का piece डाला है ताकि जब मैं print लूँ तो वह print आगे से ट्रांसफर होके उसके पीछे की तरफ ना चले जाए जिससे की मेरी T-shirt खराब हो सकती है okay now यह आ गई हमारी screen अभी alignment check करेंगे और उसके बाद हम लेंगे इस पर print so let's start okay same process अब हम थोड़ा color डालेंगे screen पे उसके बाद मैं लूँगा यह हमारा टूल और अब हम color को spread करेंगे all right moment of truth दिखते हैं print कैसा है and just cross all right wow look at that देखा अपने किती असानी से हमने एक घर पे T-shirt प्रिंट कर ली है using silk screen method isn't that amazing चलिए box board निकालते हैं और देखते हैं कि final T-shirt कैसे लग रही है let's do it तो यह था एक simple औस्तस्ता तरीका घर में T-shirt प्रिंट करने का I hope आप लोगों को यह video पसंद आया हो और यह tutorial easy लगा हो अगर लगा तो आपको पता क्या करना है आपको like बटन धबाना है ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया है और आप सब लोगों के साथ share कर सकते हो और अगर अभी तक नहीं किया है bro subscribe करो और बागी सब को भी कराओ और अगर आप यह T-shirt बना रहे हैं या यह टेकनीक यूज करके कुछ पोस्टर बना रहे हैं कुछ भी आर्ट बना रहे हैं तो प्लीज पिच्चे क्लिक कीजेए और मेरे इंस्टाग्राम हैंल यहां पर है टैग करना मत भूलना और अगर आप लोग के पास कोई suggestion है कोई idea है या फिर सिरफ आप लोग को बताना है कि यह वीडियो कैसा है क्योंकि मैं बहुत दिनों के बाद हिंदी में shoot कर रहा हूं तो please let me know in the comments below और मैं आप लोग को मिलूँगा अगले वीडियो में till then like I always say do good and be good. Peace